जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, आर्मी और ssc gd की इस स्पेशल क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए सामान्य ज्ञान के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आर्मी और ssc gd के अंतर्गत आने वाली सभी फोर्सेस के रिटन एग्जाम के लिए स्पेशल क्वेश्चंस हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? ऑप्शन हैं आपके सामने जो आ चुके हैं, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री या फिर थल सेना अध्यक्ष। तो दोस्तों, भारत में सशस्त्र बलों का जो सर्वोच्च सेनापति होता है वो होता है राष्ट्रपति। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का सही आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर 2 है, भारतीय थल सेना में कितने कमांड हेडक्वार्टर हैं? ऑप्शन हैं आपके ऑप्शन ए 10, ऑप्शन बी 6, ऑप्शन सी 7 एंड ऑप्शन डी 3। तो क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर है ऑप्शन सी 7। जी हाँ दोस्तों, भारतीय थल सेना में 7 कमांड हेडक्वार्टर हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 3, इंडियन नेवी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके 4 दिसंबर, 15 जनवरी, 8 अक्टूबर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 3 का सही आंसर है आपका 4 दिसंबर। जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट हो, करेक्ट होगा। इंडियन नेवी दिवस मनाया जाता है 4 दिसंबर के लिए और आर्मी डे मनाया जाता है 15 जनवरी को और एयरफोर्स डे मनाया जाता है आपका 8 अक्टूबर के लिए। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 4, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई? ऑप्शन हैं आपके option A Shravasti, option B Somnath, option C Bodh Gaya and option D Kushinagar. तो क्वेश्चन नंबर 4 का सही आंसर होगा ऑप्शन सी बोध गया में। ठीक है, भगवान बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी वो हुई थी बोध गया। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? ऑप्शंस हैं स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद, राजा राम मोहन राय या फिर आत्माराम पांडुरंग। तो आर्य समाज की स्थापना की थी दोस्तों स्वामी दयानंद ने। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5 का सही आंसर है आपका स्वामी दयानंद सरस्वती। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले आपको बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram Channel से बिल्कुल इस वीडियो की पीडीएफ फाइल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? ऑप्शन है आपके, option A Gurmukhi, option B Tamil, option C Devanagari या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पंजाबी भाषा के दोस्तों जो लिपि है वो है गुरुमुखी। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर ऑप्शन ए गुरुमुखी। ठीक है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि ये जो क्वेश्चंस हैं ये स्पेशल दोस्तों आर्मी और ssc gd के रिटन एग्जाम के लिए बनाई गई है। ठीक है, इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन सिलेक्टेड लेवल का है और सभी क्वेश्चन जो भी मैं इस वीडियो में क्वेश्चन डाले हैं वो पूरे के पूरे कभी ना कभी आपके जो एग्जाम है उसमें रिपीट होते रहते हैं। तो एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और वीडियो के लास्ट में आप मुझे ये भी बताना कि आपको ये जो दस क्वेश्चन हैं इनमें से कितने पहले से ही आते थे। वीडियो के लास्ट में कमेंट करके जरूर बताएं कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन ठीक हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन है, वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए एक जनवरी, ऑप्शन बी चार दिसंबर, ऑप्शन सी पंद्रह जनवरी या फिर आठ अक्टूबर। तो अभी क्वेश्चन नंबर थ्री में मैंने आपके लिए बताया था कि वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है, जब नेवी वाला क्वेश्चन आया था। तो <coughs> सॉरी, तो इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है। और जिन लोगों के लिए आंसर नहीं पता है या फिर याद नहीं रहा उनके लिए मैं बता देता हूँ, वायुसेना दिवस मनाया जाता है आठ अक्टूबर के लिए। एक बार आपको फिर से रिवीजन करा देता हूँ, चार दिसंबर नेवी डे, पंद्रह जनवरी आर्मी डे और आठ अक्टूबर एयरफोर्स डे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? ऑप्शंस हैं कन्याकुमारी, कश्मीर, अरुणाचल प्रदेश या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए कन्याकुमारी। भारत की जो मुख्य भूमि है उसका सबसे दक्षिणतम किनारा कन्याकुमारी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? ऑप्शन है आपके जम्मू कश्मीर, पंजाब, अरुणाचल प्रदेश या फिर राजस्थान। तो भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें सूर्य सबसे पहले दिखाई देता है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दस है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य जो है वो कौन सा राज्य है? ऑप्शन है आपके राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर मध्य प्रदेश। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर है आपका ऑप्शन ए राजस्थान, ठीक है। और अगर जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य पूछा जाए तो कौन सा राज्य होगा आपका? उत्तर प्रदेश, ठीक है। क्षेत्रफल की दृष्टि से आपका राजस्थान और जनसंख्या की दृष्टि से होगा आपका उत्तर प्रदेश। तो ये थे दोस्तों आज के दस क्वेश्चन। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ में शेयर करें और अगर चैनल पर अभी तक नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।